अगला क्वेश्चन है, अपने पुराने कैंडिडेट हैं, काफ़ी सीरियस लर्नर भी हैं और काफ़ी सीनियर लर्नर भी हैं, मतलब दोनों ही हैं, सीरियस भी हैं सीनियर भी हैं। इनका क्वेश्चन है, I have some doubt sir, क्या है? If I say I am going to market to bring something और I am going to market for bringing something, please explain which one is better to speak और राइट। आ जाओ, जैसे हमने एक सेंटेंस लिखा है, ये इन क्वेश्चन से रिलेटेड है पूछना, please explain which one is the better to speak और राइट। ठीक है, अच्छा है क्वेश्चन। अब ये जो क्वेश्चन है ना, एक वास्तव में एक जेन्युइन क्वेश्चन है, हम लोगों के सबके दिमाग में आता भी होगा, मेरे भी आता था। ठीक है, तो मेरे अपनी क्या अंडरस्टैंडिंग है इस तरीके की सिचुएशंस और क्वेश्चंस को लेकर, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अब चूंकि वो चीज़ मुझे लॉजिकल लगती है तो आपको भी लॉजिकल लगेगा। देखो, पहले एक बार फॉर्मेलिटी के लिए, हालांकि आप सभी समझदार हो, सबको पता होगा, लेकिन एक बार फिर भी फॉर्मेलिटी के लिए मैं बता ही देता हूँ। सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, वर्ब हो गई, एडवर्ब ऑफ प्लेस हो गया, INFINITIVE फ्रेज, प्रेपोजिशनल फ्रेज हो गई, ठीक है, आ, ये प्रेपोजिशनल फ्रेज है और ये INFINITIVE फ्रेज। अब जो INFINITIVE फ्रेज है वो भी यहाँ पर एडवर्ब के रोल में है, नाउन के फंक्शन तो है नहीं, और ये भी प्रेपोजिशनल फ्रेज भी एडवर्ब का ही फंक्शन कर रही है। ठीक, तो इतनी चीजें हमें समझ में इन दोनों सेंटेंसेस से रिलेटेड आई, है ना। अब हमें ये समझना है कि ये जो INFINITIVE फ्रेज हमने लिखी है और ये जो प्रेपोजिशनल फ्रेज लिखी है, ये दोनों एडवर्ब का ही काम कर रही हैं। वो INFINITIVE भी एडवर्ब का ही फंक्शन है और ये भी एडवर्ब का ही फंक्शन है। तो हमें ये समझना है कि ये दोनों में डिफरेंस क्या है, अगर कोई है, और अगर कोई दोनों में डिफरेंस नहीं है तो फिर इन दोनों में से हमें किसे प्रेफर करना चाहिए, किसका यूज करना सही है। सबसे पहले देख लेते हैं कि दोनों फ्रेजेस कर क्या रही हैं। दोनों वाई का रिप्लाई है।
ठीक है, दोनों वाई का रिप्लाई है। I am going there, why, why am I going there, तो आंसर आ गया टू मीट हिम। ठीक है, I am going there, why am I going there, for meeting him. तो ये दोनों वाई का रिप्लाई है, तो दोनों पर्पस को रेफर कर रही हैं। तो हमें लगता है कि भाई जब दोनों एक ही काम कर रही हैं तो ये तो फिर कोई डिफरेंस होगा इनमें, और नहीं डिफरेंस होगा तो फिर किसको प्रेफर करना चाहिए। खैर, उस पर मैं लाने से पहले एक छोटी सी चीज़ आपको और बता देना चाहता हूँ। हो सकता है सबको पहले से पता भी हो, पता होना भी चाहिए, आप लोग एलिट लर्नर्स हो, लेकिन फिर भी एक बार मैं बता ही देता हूँ। They work to succeed, they work for success. अब जैसे अगर हम यहां देखें, सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, वर्ब हो गया। अब ये जो हमने INFINITIVE फ्रेज लिखी है यहाँ पर टू सक्सीड, और यहाँ पे फॉर सक्सेस हमने लिखा है, ये प्रेपोजिशनल फ्रेज है, वो टू सक्सीड INFINITIVE फ्रेज है, ये प्रेपोजिशनल फ्रेज है, और ये दोनों ही वाई का रिप्लाई है और एडवर्ब है। तो कोई डाउट नहीं कि दोनों ही एडवर्ब हैं, दोनों ही वाई का रिप्लाई है। अब समझने वाली बात है कि अगर ये दोनों ही एडवर्ब हैं, दोनों ही वाई का रिप्लाई है, तो हमने यहाँ पे टू यहाँ पे फॉर क्यों लिखा? दोनों में टू लिख दो या दोनों में फॉर लिख दो, ठीक है। तो इसके पीछे रीजन ये होता है कि जैसे they work, why, why do they work, तो हमें पर्पस बताना है। तो अगर मान लो पर्पस किसी काम का, ठीक है, कभी कोई एक्शन हो, जैसे यहाँ पे सक्सीड क्या है, वर्ब है तो एक्शन है। यहाँ पे सक्सेस क्या है, नाउन है। सक्सेस वर्ब नहीं होती, सक्सेस नाउन होती है। तो अगर मान लो हम कभी कुछ करते हैं, ठीक है, हमने कुछ किया, हमने कुछ कहा, ठीक, तो उसके पीछे पर्पस क्या है? तो अगर वो पर्पस कोई एक्शन है, ठीक है, जैसे कोई पर्सन पढ़ता है तो क्यों पढ़ता है, ठीक है, तो कोई पढ़ रहा है जॉब के लिए, तो जॉब क्या है, पर्पस है, लेकिन जॉब कोई एक्शन नहीं है, जॉब एक नाउन है, ठीक है। कोई पढ़ता है सफल बनने के लिए, कोई पढ़ता है डॉक्टर बनने के लिए, कोई पढ़ता है आईएएस बनने के लिए। तो आईएएस बनना जो है वो थिंग नहीं है, वो नाउन नहीं है, वो एक एक्शन है, ठीक। तो अगर हम कभी कुछ करते हैं और उस करने के पीछे पर्पस कोई एक्शन है, we want to perform some action, तो हम उसके लिए INFINITIVE का यूज करते हैं।
तो INFINITIVE फ्रेजेस उन एक्शंस को, मतलब उन पर्पसेस को रिप्रेजेंट करती हैं जो कि कोई एक्शन हो। लेकिन अब मान लो अगर हमारा पर्पस कोई एक्शन ना हो के कोई थिंग हो, ठीक है, जैसे जॉब हो, सक्सेस हो, मनी हो, तो हम क्या करेंगे? तो उस सिचुएशन में हम INFINITIVE नहीं बना सकते, क्योंकि INFINITIVE हमें पता है कि INFINITIVE वर्ब की फॉर्म होती है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो अगर पर्पस एक्शन होगा तब तो आप INFINITIVE फॉर्म में उसको लिख लोगे, लेकिन अगर पर्पस कोई एक्शन ना हो, कोई ऑब्जेक्ट हो, कोई थिंग हो, कोई एनिमल हो, कोई पर्सन हो, तब क्या करोगे? तो हम फॉर प्रेपोजिशनल फ्रेज लिखेंगे। तो ये जो दो सिचुएशंस हैं इनको जब हम देखते हैं तो हमारे दिमाग में ये बात, मतलब इट मेक्स सम इंप्रेशन, इस तरीके का इंप्रेशन हमें बनता है कि हम प्रेपोजिशनल फ्रेजेस को INFINITIVE फ्रेजेस के सब्स्टिट्यूट के तरीके से यूज करते हैं तब जब पर्पस कोई एक्शन ना होके कोई ऑब्जेक्ट हो जाए। अगर कोई ऑब्जेक्ट पर्पस है तो फॉर प्रेपोजिशन लिखोगे, प्रेपोजिशनल फ्रेज बनाओगे। अगर ऑब्जेक्ट कोई एक्शन है तो आप INFINITIVE फ्रेज यूज कर लोगे। अब चूँकि हमें सबको पता है कि भाई INFINITIVE तो जो होता है वो वर्ब का ही बन सकता है, नाउन का तो INFINITIVE फॉर्म नहीं होता ना, INFINITIVE तो वर्ब की फॉर्म होती है। तो आप INFINITIVE तो वर्ब के लिए यूज कर सकते हो, नाउन का तो INFINITIVE नहीं बनता है ना। तो जब ये बातें समझ में आ जाए, अब वहाँ आ जाओ, वहाँ आप देख रहे हो कि हमने फॉर मीटिंग लिखा है। अब यहाँ पे मीटिंग की जगह पर अगर कोई नाउन लिखा होता, ठीक है, I am going there for money, I am going there for the party, ऐसे कुछ लिखा होता तो हम समझ लेते हैं। अभी क्या हम देख रहे हैं कि ये जो दोनों वर्ड हैं, जैसे जो सक्सीड और सक्सेस में डिफरेंस है ना, वो मीटिंग और मीट में नहीं है। ये जो मीट है ये तो वर्ब है INFINITIVE फॉर्म में, और ये मीटिंग भी वर्ब है GERUND फॉर्म में। तो अब डिफरेंस क्या है ये हमें समझना है। तो ये जो दो सिचुएशन है इनमें उतना क्लियर कट डिफरेंस नहीं है जितना यहाँ पर है। यहाँ पर ये दोनों ही वर्ब है, ये INFINITIVE है, ये GERUND है। तो मैं आपको बताता हूँ, अब ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, तो अब मैं आपको बताता हूँ होता क्या कि फॉर के साथ में GERUND, मीटिंग जो है वो GERUND है, फॉर के साथ में GERUND का प्रेफर किए, मतलब को प्रेफर किया करो उन एक्शंस के लिए जो हो चुके हैं, ठीक है। They punished him for kidnapping, ठीक है। तो फॉर किडनैपिंग जो है ना वो हो चुका एक्शन है, वो कॉज है। आपको एक चीज समझनी है, यहाँ पे दो टर्म मैं यूज करूँगा, हम सभी इजीली समझ सकते हैं, एक कॉज और एक पर्पस, ठीक है। पर्पस भी वाई का रिप्लाई होता है, कॉज भी वाई का रिप्लाई होता है, and some time we are mistaken in their use. जैसे जब हम वाई से क्वेश्चन करते हैं ना बच्चे, तो वाई का क्वेश्चन जब हम करते हैं तो जो हमें आंसर मिलता है वो क्या होता है? पर्पस होता है हमेशा? नहीं, कॉज भी होता है।
ठीक है। अब कॉज और पर्पस में क्या डिफरेंस है? Everyone knows. Purpose follows the event, cause precedes the event. ठीक है, कोई मान लो घटना हुई है तो जो उसका कॉज है वो उससे पहले आ चुका है, जो उसका पर्पस है वो उसके बाद आएगा, तो सबको पता है। ठीक है, तो कॉज और पर्पस में क्या डिफरेंस होता है? एवरीवन नोज, हर कोई जानता है। ठीक है, लेकिन फिर भी मैं लिख देता हूँ कॉज, ठीक है, कॉज इवेंट पर्पस, ऐसे होता है ना, कॉज, कॉज के बाद में इवेंट, इवेंट के बाद में पर्पस। तो पर्पस जो होता है that follows something, cause precedes something. Purpose जिससे रिलेटेड होता है वो उसको फॉलो करता है। ठीक है, कॉज जिससे रिलेटेड होता है उसको प्रीसीड करता है। तो जो फॉर के साथ लिखी गई प्रेपोजिशनल फ्रेजेस होती हैं, this should be preferred and used to refer to causes. To refer to some purpose we should use infinitive phrases. हालाँकि हम उनके लिए फॉर यूज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे यूज किया है, लेकिन वो तभी यूज करना चाहिए फॉर प्रेपोजिशनल फ्रेज जब आपके पास में ऑब्जेक्ट को पर्पस मानना हो। अगर किसी एक्शन को पर्पस मानना है तो INFINITIVE ही यूज करना चाहिए। अब जैसे सक्सेस है, सक्सेस वर्ब तो है नहीं, नाउन है, तो अगर हम सक्सेस को एज अ पर्पस इंट्रोड्यूस करेंगे तो हमें फॉर प्रेपोजिशनल फ्रेज ही लिखनी पड़ेगी। आप सक्सेस नाउन का INFINITIVE थोड़ी बना दोगे, चेयर का INFINITIVE नहीं बना दोगे, बिल्डिंग का INFINITIVE नहीं बना दोगे। ठीक है, लेकिन अगर सक्सीड हम वर्ब यूज करेंगे तो हम इसको फॉर सक्सीडिंग नहीं लिखेंगे। आप एक बार सोच के देखो, यहाँ पे अपने आप कितना अटपटा लगेगा, जान जाओगे। ठीक है, दे वर्क फॉर सक्सीडिंग, जान गए ना अटपटा है। ठीक है, तो बस ये ध्यान रखना है कि अगर आपको पर्पस इंट्रोड्यूस करना है तो आप फॉर के साथ प्रेपोजिशनल फ्रेज लिख सकते हो, लेकिन वो तभी लिखनी है जब आपका पर्पस कोई ऑब्जेक्ट हो। अगर पर्पस कोई एक्शन है तो INFINITIVE फ्रेजेस ही यूज होनी चाहिए। तब ऐसा नहीं कि फॉर के साथ GERUND लिख दिया, ठीक है, जैसे वहां पे लिखा हुआ है फॉर के साथ GERUND को यूज कीजिए तब जब आपको कॉज को इंट्रोड्यूस करना हो, कॉज रेफर करना हो, पर्पस के लिए नहीं, पर्पस के लिए INFINITIVE यूज कीजिए। They sent him to prison for committing a crime. So committing a crime is the cause which has made them send him to prison. They have sent him prison to आपको मतलब इन to Make him a better person. ठीक है, तो आपको ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि अगर आपको पर्पस को इंट्रोड्यूस करना है और पर्पस कोई एक्शन है तो INFINITIVE ही यूज होना चाहिए, फॉर के साथ में उसकी GERUND फ्रेज फॉर्म नहीं लिखनी चाहिए। बस ये मेरा आंसर जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। और इतने मतलब तो अगर प्रेफरेंस की हम बात करें, ठीक है, तो प्रेफरेंस की बात है, ये हमें प्रेफर करना चाहिए, ये हमें अवॉइड करना चाहिए। ठीक है, हालाँकि मैंने इस पर क्वेश्चन मार्क लगाया, इसको गलत नहीं कहा, गलत क्यों नहीं कह रहा हूँ उसके भी पीछे एक तर्क समझा देता हूँ, लेकिन मैं जो अभी आपको समझा के आया हूँ उसके लिए दो, दो सेंटेंस है मेरे दिमाग में, अच्छे एग्जाम्पल आ रहे हैं तो मैं आपके साथ शेयर कर लेना चाहता हूँ, नहीं तो वो छूट जाएँगे। एकदम दिमाग में क्लिक करते हैं फिर नहीं आया दोबारा याद तो। ठीक है, जैसे देखो ते यहाँ से देखो समझना, subject subject verb verb, they sent him to prison, ठीक, फॉर के साथ लिखी गई प्रेपोजिशनल फ्रेज, INFINITIVE फ्रेज। अब आप अपने आप डिफरेंस देखो, मतलब ऐसा नहीं कि मैं आपको बताऊँगा, ठीक है, आप अपने आप समझ जाओगे। देखो डिफरेंस समझ में आया, प्रेपोजिशनल फ्रेज है, प्लेस का काम कर रहे हैं। अब समझो, they sent him to prison, ठीक, for stealing the money. For stealing the money को हम क्या माने, पर्पस माने। क्या उन्होंने उसको जेल इसलिए भेजा कि जिससे वो जाके वहाँ पे पैसे चुरा ले? जेल में कहीं पैसे रखे होते हैं, और अगर रखे भी होते हैं तो क्या किसी को भेजा जाता है वहाँ से जाके चुराने के लिए? ऐसा तो नहीं होता, कोई अपने आप चला जाए चुराने तो अलग बात है, भेजते तो नहीं ना किसी को जाके चुरा लो। तो आप समझ जाओगे ये जो हमने फॉर स्टीलिंग द मनी लिखा नहीं, कॉज है। किस चीज का कॉज है? सेंडिंग हिम टू प्रिजन, कि उसको जेल भेजा गया, तो कारण क्या, क्यों भेजा भाई? तो ये पर्पस नहीं है, ये कॉज है। पहले उसने ये काम किया है, बाद में उसको जेल भेजा गया, ठीक है, तो ये है कॉज। अब यहाँ जब they sent him to prison, उन्होंने इसको प्रिजन भेज दिया, ठीक है, क्यों भेजा? To ensure the justice the victims, जो विक्टिम्स थे, जो पीड़ित थे, उनको न्याय मिल पाए ये सुनिश्चित करने के लिए। तो जब उसको पहले जेल भेजा है तभी तो बाद में जाके ये इंश्योर हो पाएगा कि हाँ भाई जस्टिस हुआ। तो जस्टिस होने वाला काम बाद में होगा, पहले उसको जेल भेजा गया। तो ये क्या है, ये जो हमने लिखा ये पर्पस है। उन्होंने जेल इसको भेजा जिससे कि जो विक्टिम्स हैं उनको जस्टिस इंश्योर हो पाए, न्याय मिले। तो आपको बस ये ध्यान रखना। अब एक काम करके देखो, यहाँ पर जो हमने लिखा है ना INFINITIVE, यहाँ पे आप प्रेपोजिशनल फ्रेज इमेजिन करो और वहाँ पर INFINITIVE इमेजिन करो, फिर आप देखो situation. They sent him to prison to steal the money, they sent him to prison for ensuring the justice the victims. आपको तुरंत समझ में आ जाएगा।
तो ऐसे सिचुएशन में जब कभी आपको कंफ्यूजन हो ना, तो एक तो ये बात ध्यान रखना जो मैंने आपको बताई है, कॉज और पर्पस, कि if you have to introduce the purpose of your action then use INFINITIVE instead of preposition for plus gerund, use INFINITIVE. If you have to refer to the cause of the action then you should use for preposition plus gerund, है ना। एक बात और बतानी है, मतलब ये पूरी बात नहीं है, ये मेन है, मतलब जो मैंने आपको बताया ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है। अब एक पॉइंट और है जो मैं आपको बताता हूँ, देखो आ जाओ वापस। दूसरा पॉइंट ये है यहाँ पर कि जैसे हमने लिखा I am going there to meet him और I am going there for meeting him, तो हम इसको कॉज तो मान नहीं सकते। ये जो हमने फॉर, इसीलिए मैंने क्रॉस नहीं लगाया इसको, इसीलिए गलत नहीं कहा, इस पर क्वेश्चन मार्क लगाया, ठीक है। ये सिचुएशन है वैलिड, लेकिन ये सिचुएशन फिर थोड़ी हटके हो जाएगी कि अगर हम मान लो किसी पर्पस को रेफर, क्योंकि ये पर्पस ही माना जाएगा, ये कॉज तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो अगर हम इसको पर्पस मान रहे हैं फॉर मीटिंग हिम को और टू मीट हिम तो पर्पस है ही है, फिर दोनों में डिफरेंस क्या है? तो मैं बताता हूँ, दोनों में डिफरेंस ये होता है। INFINITIVE जो होता है ना, मूड होता है। हो सकता है बात मैंने पहले भी कभी आप लोगों से कही हो, ठीक है, नहीं कही है तो आज मैं कह रहा हूँ, सारे लोग ध्यान रखेंगे। जैसे हम वर्ब के मूड पढ़ते हैं ना, इंडिकेटिव मूड होता है, प्रेजेंट सब्जंक्टिव मूड होता है, पास्ट सब्जंक्टिव मूड होता है, तो आपको ध्यान रखना है INFINITIVE भी एक मूड होता है, ठीक है। जब हम INFINITIVE यूज करते हैं तो वो INFINITIVE किसी न किसी पर्सन के, जो जनरली वर्ब का सब्जेक्ट होता है उसी के, ठीक है, वो किसी न किसी के इंटेंशन को, प्लान को रेफर करता है। मूड होता है वो, वो प्लान को, डिसीजन को, इंटेंशंस को एक्सप्रेस करता है। किसके? जिससे वो रिलेटेड होता है। अब जैसे अगर हम देखें तो यहाँ पे ये किससे रिलेटेड है? टू मीट। अब टू मीट को हमने यूज किया वर्ब के बाद, और हम लोग ये पहले कई बार पढ़ चुके होंगे कि अगर किसी सेंटेंस में लिखी गई मेन वर्ब के बाद में हम कोई INFINITIVE लिख दें तो उस INFINITIVE का भी सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस उस मेन वर्ब का सब्जेक्ट ही हो जाता है। तो ये जो एम गोइंग there verb के बाद हमने टू मीट INFINITIVE लिखा है, उस टू मीट INFINITIVE वर्ब का सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस भी हम आई को ही मानेंगे। I am going there to meet him. तो इसका मतलब ये जो टू मीट है ये इस आई की इंटेंशन है, ये उसका अपना प्लान है, उसका डिसीजन है कि मैं तो जा रहा हूँ उससे मिलने के लिए, ठीक है। अब मान लो मैं जा तो रहा हूं, लेकिन ये प्लान, डिसीजन या इंटेंशन मेरा नहीं है, मेरे कोई दोस्त हैं वो जा रहे हैं तो उनके साथ में मैं भी हो गया। ये बड़े सटल डिफरेंसेस होते हैं लैंग्वेज में, ठीक है। मान लो मेरे दोस्त हैं, वो कहीं जा रहे हैं किसी से मिलने, मैं रास्ते में मिल गया तो उन्होंने कहा तुम भी साथ में चल लो, मैं भी चल दिया, बट ये प्लान मेरा नहीं था।
ठीक है, ये आइडिया मेरा नहीं था, ये इंटेंशन मेरी नहीं थी उससे मिलने, जा तो रहा ही हूँ लेकिन मेरा खुद का इसमें ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो फिर ऐसे सिचुएशन में हमें फॉर का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, I am going there for watching a movie, movie देखने जा रहा हूँ। ठीक है, it is not my own intention, I haven't planned it, ठीक है, इट्स नॉट माई डिसीजन, तो INFINITIVE हटाओ, फॉर प्रिपोजिशन लिखो। लेकिन अगर ये आपका इंटेंशन है, ठीक है, जो सब्जेक्ट है जिसके लिए हम INFINITIVE यूज कर रहे हैं, अगर आपको उस सब्जेक्ट के इंटेंशन को, उसके प्लानिंग को, उसके डिसीजन को एक्सप्रेस करना है, तो फिर INFINITIVE ही लिखना चाहिए। अदरवाइज अगर हमें उससे डिटैच करना है कि ये INFINITIVE इस सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है, डिटैचमेंट करना है, तो फिर फॉर प्रीपोजिशन लिखनी चाहिए। सटल डिफरेंस होता है, बट हाँ ये होता तो है ही। तो ये आपका जो क्वेश्चन था उसको लेकर मेरा अपना टेक ये था जो मैंने आपको बताया। कितना समझ में आया देखना।